Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। विश्वविख्यात नास्तिक श्री gora जी से लिखी हुई जिंदगी के सबक नामक पुस्तक से अनेक अंशों को जान रहे हैं ना। आज के अंक में गांधी जी की हेतुवाद के बारे में जानेंगे। बातें सही और संदर्भयुक्त होना हेतुवाद कहते हैं, लेकिन गांधी जी हेतुवादी कैसे बनेंगे, जिन्होंने कहा है कि दक्षिण में छुआछूत के कारण उत्तर दिशा में बिहार में भूकंप आया है। अगर उनके शब्दों में इतना असंगतता होते पूरी दुनिया महात्मा के तौर पर उनका सम्मान क्यों करती? इन बातों के बारे में सोचना है। दरअसल गांधी जी एक महान हेतुवादी है, लेकिन उसके हेतुवाद और अन्य लोगों के हेतुवाद में एक महत्वपूर्ण अंतर है। गांधी जी का हेतुवाद व्यवहारिक और मानव कल्याण के साथ है। दूसरों का हेतुवाद अधिकतर बुद्धि का प्रदर्शन है। कोर्टों में बैठकर गरीबी उन्मूलन के बारे में आर्थिक सिद्धांतों की आलोचना करने के बुद्धिशाली हेतुवादी होंगे या मिट्टी की झोपड़ी में बैठकर गरीबी उन्मूलन के लिए लगातार मेहनत करने वाले हेतुवादी बनेंगे। सभी लोगों को खद्दर पहनना है तो पर्याप्त नहीं होगा, इसलिए गांधी जी ने पहचाना कि थोड़े कपड़े से संतुष्ट होना है। इसके तुरंत ही उन्होंने 1921 में अंगोछा पहनना शुरू किया। यही व्यवहार के साथ हेतुवाद कहलाता है। गांधी जी की हेतुवाद यही है। यह कहना सही लग रहा है कि छुआछूत को समाप्त करने के लिए जाति को भी समाप्त किया जाना चाहिए, लेकिन छुआछूत को किस प्रकार समाप्त करना है? गांधी जी बड़े सिद्धांतों को बताते हुए शब्दों से संतुष्ट नहीं होते हैं। गांधी जी ने कहा कि सिद्धांत का प्रयोग व्यवहार में 10 लोगों को जोड़ना का एकमात्र साधना है। सिद्धांत सही होने पर भी जिसका आचरण नहीं किया जाता है वह बेकार है। इसलिए 1920 में छुआछूत उन्मूलन कार्यक्रम शुरू किया। तब मंदिर में प्रवेश करने तक ही सीमित है, लेकिन जब आंदोलन बढ़ रहा था तो गांधी जी ने स्पष्ट बता दिया कि 1946 में केवल सहपंक्ति भोजन ही नहीं बल्कि हरिजन और हरिजनेतर अंतर्विवाह होना है।
वे सिद्धांतों से अनभिज्ञ नहीं थे। उन्हें लोगों द्वारा अनुसरण करने के लिए वे धीरे धीरे चलते थे। उन्होंने हेतुबद के अभ्यास पर लगाम पहने थे। महात्मा गांधी ने यह साबित करके हेतुवाद को एक नया रूप दिया है। हेतुवाद की कसौटी तर्क नहीं है, आचरण है। अगर तर्क को ही प्राधान्यता दी जाती है तो तर्क का विजय या पराजय विषयों के सत्यासत्य से ज्यादा व्यक्ति की प्रतिभा पर ही आधारित होता है। प्रतिभाशाली आदमी तर्क करता है तो उनको पक्ष को ही जीत प्राप्त होती है, लेकिन न्याय और अन्याय का विषय पीछे चला जाता है। जो लोग यह बताते हैं कि छुआछूत गलत है, उनके अभ्यास को जाति आधारित दर्शन में देखा जा सकता है। जो लोग तर्कवाद के बारे में बहस करते हैं वे पारस्परिक रूप से परंपरागत अंधविश्वासों का पालन करते होंगे। इस प्रकार प्रतिभाशाली वादों में भ्रष्टाचार निहित होगा। लेकिन जब तर्क का बल वादी की आचरण से बांध कर रखते हैं तो हेतुवाद से भ्रष्टता निकल जाती है। वादी के लिए आत्मशुद्धि और त्याग की आवश्यकता है। यदि स्वच्छ तर्क में प्रतिभा का प्रदर्शन होता है तो व्यवहार में नीति और सामाजिक प्रयोजन होते हैं। आज गांधी जी की हेतुवाद के बारे में कुछ अंशों को जान चुके हैं ना। अगले अंक में इसी विषय पर और कुछ अंशों को जानेंगे। धन्यवाद।
और कुछ वीडियो के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशान पर दबाइए।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.